See a question from linear equation. Uh, this question is from exercise 3.6, question number 1, fourth part. It says, solve the pair of equation by reducing them to a pair of linear equation. Question का मतलब ये है कि अभी फिलहाल ये लीनियर इक्वेशन नहीं है, इसे हम लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे और वहां से किसी भी तरह x और y का वैल्यू निकालेंगे। इस इक्वेशन को सॉल्व करने का एक ही मतलब होता है लीनियर, किसी भी लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने का मतलब होता है कि x और y का वैल्यू निकालना। तो इस इक्वेशन में हम क्या देख पा रहे हैं कि one upon x minus one दोनों के साथ है और one upon y minus two भी दोनों के साथ है। तो ऐसा कर सकते हैं कि let take one upon x minus one को हम a मान लेते हैं और one upon y minus two को हम b मान लेते हैं। ये एजम्पशन लेने के बाद हमारा इक्वेशन कैसे कन्वर्ट, रिड्यूस किस में हो जाएगा, यहाँ पे five into one upon x minus one तो five a plus one upon y minus two मतलब b इक्वल्स टू टू। यहाँ पे देखें six into one upon x minus one मतलब six a minus three b equals to one. क्या कर सकते हैं, ये इक्वेशन नंबर वन है, इक्वेशन नंबर टू है। आसान है b को एलिमिनेट करना, उसके लिए पहले इक्वेशन को हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास आ जाएगा fifteen a plus three b equals to six और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास एटीन ए, सॉरी इस इक्वेशन में कुछ हमने मल्टीप्लाई नहीं किया, दैट मीन्स ये इक्वेशन एज इट इज रहेगा, तो यहाँ सिक्स ए ही आएगा। हमने बस फर्स्ट इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये इक्वेशन एज इट इज रहेगा six a minus three b equals to one. अब हम अगर सिंपली ऐड कर दे दोनों को तो ये कैंसिल हो जाएगा, fifteen plus six is twenty one a, इसका वैल्यू सेवन के इक्वल आया, ए का value seven by twenty one, that means one by three. इसी तरह हम बी का वैल्यू निकाल सकते हैं, ये जो वन बाई थ्री है ए का वैल्यू आया है, इसको सेकेंड इक्वेशन में रख देते हैं, तो put value of a in equation two.
तो हमारे पास सिक्स इंटू ए का value one by three minus three b equals to one, तो ये टू आ गया। इस टू को आ, ऐसा करते हैं हम इधर ही रहने देते हैं टू, इस वन को इधर ले आते हैं तो टू माइनस वन इस थ्री बी को राइट हैंड साइड में भेज देते हैं, तो one equals to three b या फिर बी का वैल्यू वन बाई थ्री। तो ए का वैल्यू आ गया, बी का वैल्यू आ गया, लेकिन ए और बी तो हमारा एजम्पशन था, हमने माना था। क्वेश्चन का सॉल्यूशन तो एक्स और वाई का वैल्यू है, तो एक्स हमने, ए हमने किसे माना था, one upon x minus one, मतलब ए है one by three, that means one upon x minus one है one by three, that means cross multiply करें तो थ्री है एक्स माइनस वन, वन इधर आएगा तो फोर एक्स का वैल्यू आ जाएगा। सिमिलरली बी हमने किसे माना था, one upon y minus two को, equals to one by three, cross multiply three equals to y minus two, two इधर आ जाएगा तो फाइव इक्वल्स टू वाई। तो x का वैल्यू हमारे पास फोर आ गया, y का वैल्यू हमारे पास फाइव आ गया, यही इसका सॉल्यूशन है। तो आशा है आपको तरीका पता आया होगा कि पहले तो इसको रिड्यूस करने के लिए हम कुछ मान लेंगे one upon x minus one और one upon y minus two को, तो उसे आसान लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। उसका जो भी मेथड आपको अच्छा लगे उससे आप सॉल्व कर सकते हैं। जो कैलकुलेशन इजी लगे उसको आप प्रेफर कर सकते हैं। जैसे कि हमने b को एलिमिनेट करने का सोचा, वैसे हम a को भी एलिमिनेट कर सकते थे, a का कोफिशिएंट दोनों में सेम करके, लेकिन हमने b का सोचा क्योंकि उसमें आसान कैलकुलेशन था। आ, आ, उसके बाद इतना करने के बाद तो क्वेश्चन बेहद आसान था, a का वैल्यू आ गया, फिर हम x पे चले गए, वही हमारा सॉल्यूशन था। आप x का वैल्यू फोर, y का वैल्यू फाइव अगर रख के देखें तो अब ये सेटिस्फाई करेगा। x का वैल्यू फोर रखे तो five upon three plus one upon y का वैल्यू फाइव रखे तो वन अपॉन थ्री, तो ये सिक्स अपॉन थ्री आ जाएगा विच इज टू, तो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है, मतलब ये इसका सॉल्यूशन है, ठीक है। इसको भी सेटिस्फाई करेगा, आ, आप रख ले इसका वैल्यू एक्स के जगह फोर रखे तो six upon three minus three upon three, तो ये आ जाएगा two minus one that is one. दोनों को सेटिस्फाई किया, ये इसका सॉल्यूशन है। बहुत बहुत धन्यवाद।